माहत्मा गांधी, University of Medical Sciences and Technology के इस पाँचवे दिश्टान सम्हारों में, इस विश्विध्याले के संस्तापक, डाक्टर M.L. स्वणकार जी, इस विश्विध्याले के चेर परसन, चांसलर, डाक्टर विकास स्वणकार जी, इस विश्विध्याले के वाइस चांसलर, डाक्टर सुधी सदेवा जी, प्रो वाइस चांसर डाक्टर जी इस सक्सेना जी, डाक्टर एकिश्विध्याले के सभी डीन, प्रोपेसर, संकाय के सभी शिक्षग्ण, सभी श्विध्याले से जुड़े अध्यापक, क्रमचारी, मैं आप सबको सादुवाद देता हूँ, कि आपकी कड़ी मेनत, समर्पन के कारण, आज राजस्तान का इस विश्विध्याले का नाम, पूरे देश में, अपनी सेवा के कारण, गोर्म में हुआ है, मैं आज सब उन विध्यारतियों को, शुबकामना देता हूँ, बधाय देता हूँ, जिनोंने आज डिक्री प्राप्त की, और उपादी प्राप्त करने के बाद, एक नए जीवन के अध्याय की वश्रुवात करेंगे, इस विध्याले में आपने DM किया, MCH किया, MS किया, MD की, अंडर ग्रोजिएशन करके डॉक्टर बने, डेंटर डॉक्टर बने, B.S.C., M.S.C., नर्सिंग, फिजो तेरी भाउस सारी संखायों में, आपने अपने जीवन के महत्पून शन्या गुजा रहे हैं, कड़ी मेनद परिश्टम से आपने गॉल्ड मेडिल प्राप्त किया, डिग्री प्राप्त की, इस सम्में आपके माता-पिता का मारदर्शन, या के डीन, प्रोपेसर का मारदर्शन, शिक्षन, प्रशिशन, जिसके कारण आपको इस सपलता मिली है, उन सबको भी मैं शुब कामनाई देता हूं, बढ़ाई देता हूं, आज वो डीन और प्रोपेसर बहुत कुश होंगे, जब उनके पढ़ाए विध्यारती, एक मानुए सेवा के पुनित कारे के लिए, समा सेवा के लिए, अपने आपको समर्पित करने जा रहे हैं, वो माता पिता भी धन्य है, जिन्होंने ऐसे पुत्रों को जनम दिया, ऐसी पुत्रियों को जनम दिया, जिन्होंने मानुए सेवा मानुता की सेवा के संकर्प और लक्ष को मान कर, डॉक्टर और पेरा मेडिकल स्टाप के रूप में, अपने स्टिक्षन और प्रसिशन का निड्ने लिया, महात्मा गांदी मेडिकल जुनिसिटी, जिसने भावत कम समय के अंदर, 2000 में इस विशिद्ध्याले की शुरुवात हुई, डॉक्टर एमेल स्वनकार एक ऐसे डॉक्टर थे, जिनोंने IVF के अंदर, इस उत्तर भारत के अंदर, अपने नए रिशर्च से, नए इनोवेशन से, एक नई फैकल्टी शुरू की थी, और मुझे आदे उस समय बहुत कठिन समय था, कि ये सपल होगी न होगी, लोगों में संश्यत थी, ये आशंकाय थी, कई तरह के आरों, प्रत्यारों, परेशानिया भी उस समय होती थी, लेकिन डॉक्टर संकार ने अपने लक्ष को, और संकल्ब को मान कर, कि मुझे इस दिशा के अंदर बढ़ना है, चंडिकर से पीजी करने के बाद, उसमें फटलर इस आईवे के सेंटर को खोलना बहुत कथिन समश्या है थी, हम हमारी पुरातर संस्कति को मानते हैं, लेकिन मेडिकल साइंस ने बहुत परिवर्टन किया था, अब जब भी नए मेडिकल साइंस में नए प्रयोग होते हैं, तो चुनोतियां बहुत होती है, चुनोतियों के बाद उन्होंने इस मेडिकल कोलेज की शुरुवात की, उस समय भी उनके साइंने बहुत चुनोतिया आई, कई सवाल उठे, लेकिन जो चुनोतियों से लड़ेगा, संगर्षों से लड़ेगा, उसी को जीत हासिल होगी, उसी वो सफलता में, वो अपने लक्ष और संकल्ब से हटे नहीं, उस लक्ष की और बढ़ते गए, और आज, राजस्तान में ने पुरी दीश के अंदर, इस महत्मा गानी मेडिकल यूनिर्सिटी ने, मेडिकल साइन्स और टेक्नोलोजी के अंदर, एक नए अध्याय की शुरुआत करकर, आज उत्तर भारत का सबसे बड़ा मेडिकल कोलेज और यूनिर्सिटी ने बन चुकी है, और मुझे कुशी होती है, जब मैं हॉस्पिटल का दोरा कर रहा था, तो मुझे गरीब वेक्ती मिले, गरीब वेक्ती ने कहा कि हम यहाँ इलाज करने आएं, कुछ मेरे संसिटी शेते थे, कुछ राज़स्तान के अलग हिस्सों के थे, और जिस प्यार से नोंने कहा कि यह यहां इलाज अच्छा होता है डॉक्टर अच्छा विहार करते हैं कई मरीज यहां से ठीक हो कर सबकुशल होकर गए कई ऐसे मरीज भी थे जिनको लगता था कि अब हमारी जिन्दगी को बचना मुश्किल है वह भी स्वस्तो कर गए कोरोना के वेशिक संकट के समय विश्व में चुनोती थी भारत में भी चुनोती थी हर मेडिकल युनिविशिटी मेडिकल कोलेज में बड़ी चुनोती थी दूसरा दोर हम सब के लिए बड़ा चिंता जनक था कोविट के दूसरी संक्रम लहर में हमेरे कई परिवार के लोग नहीं रहे और कभी सोच भी नहीं सकते थे कि ऑक्सीजन से की कमी से लोग कि मुत्य हो सकती है पर ये दुनिया के अंदर हमने देखा है कई शताप्द्यों के बाद एक ऐसा वेरिंट आया जिसमें दुनिया के बड़े बड़े विक्सी देश जो बड़े इनोवेशन रिसर्च करते थे जिनका मेडिकल साइन्स के अंदर अपनी ऑथर्टी होती थी बड़ भी इस वेरिंट को उस संक्रमन को रोकने में सपल नहीं उपाएं भारत के लिए विशेश टूप से चुनोती थी हमारा मेडिकल साइन्स हमारी टेक्नोलोजी रिसर्च अन्य विक्सी देशों के मुकाबले कम थी लेकिन हमारी सामुईक तागत्ती हमारी सामुई संकल शप्ती थी हमारे डॉक्टर को जो संस्कार और संस्क्रती दी थी कारी संस्क्रती दी थी वो मानुए सेवा की दी थी मानुता की सेवा की दी थी और इसलिए मानुता की सेवा और कारिश संस्कृति के कारण उन्होंने अपनी जान की परवा किये बना इस देश के लोगों को बचाने का काम किया डॉक्टर हो पेरा मेडिकल स्टाफ हो अटेंडन हो सपाई कर्मियों उन सब के योगदान को भुला नहीं सकते और जम कहते हैं कि डॉक्टर में इश्वर का वास है वह इस डॉक्टरों की कारिश संस्रीज ने भारत में प्रमानित कर दिये और महत्मा गादी मेडिकल कोलेज यूरिसिटी ने भी इसी तरीके से ऑक्सिजन की कमी हो तो डॉक्टर साब हमसे बात करते जो इनके सोर्सेज हो सकते उनसे बात करते अपने लिएनी समाज के लिए कि मेरे याँ आने वाला हर पेशेंट स्वस्त हो उसको ऑक्सिजन मिले विंती आग्रह करते रहें रोजाना सुबह शाम चोईस गंटे चिंता से के कहीं ऑक्सिजन की कमी न हो जाए यह हमारी संसकार और संसकती है और इसी लिए इस प्रयासों के कारण आज महात्मा गांदी मेडिकल यूनिसिटी के अंदर दुनिया के नेट टेकनोलोजी विज्ञान जो मेडिकल साइंस से जिसके बारे में भी हम आगे बढ़ रहे हैं अंग प्रत्यारोपरन के बामले में चाहे लीवर हो चाहे किट्नी हो तमाम चीजें जो विज्ञान और टेकनोलोजी के अंदर विक्सित देशों के अंदर है उन सबको इस मेडिकल यूनिशिटी ने कड़ी मेनद करकर यहां पर मैं जयाद है कि जब बड़े डॉक्टर होते हैं वह राज़दाने नहीं छोड़ते कोई दिल्ली हो बड़े बंबई हो तो छोड़कर नहीं आते हैं डॉक्टर ने एम्स के बड़े बड़े डॉक्टरों को यहां पे लाए गंगाराम के डॉक्टरों को यहां लेकर आए जो सर्शेश्ट फैकल्टीज होती है अपने विहार से अपने पुराने रिष्टों से यहां लेकर आए और आज आजस्तान के लोगों को एक किसा सेवा के रूप में ऐसा सहस्तान मिला है जहां केंसर हो चाए किटनी हो चाए लीवर हो हर्ड डिजीज की बिमारी का इलाज आज महात्मा गांदी मेडिकल यूनिशिटी बहुरा है और हमें जब नए विध्यारती मिलते हैं उनके माता पिता मिलते हैं तो कहते हैं कि हमारे बेटे को अगर निजी महाविध्याले में एडिविशन कराना है तो महत्मा गांदी में कराएं मुझे इस कोलेज में आया हूं मैं इस कोलेज में पहले पैशन ने आते थे गाउं से आस अपास के लोगों को गाड़ियां भेजते थे उनको लाते थे या पैशन को बढ़ती कराते थे मुझे भी चिंता लगती है जेपुर से बहुत दूर था कैसे चलेगा लेकिन डाक्टर साब का संकल्प आज पूरा हो जा रहा है अभी लेकिन और संकल्प है यात्रा और बर्त करनी है पिछली बाद डाक्टर साब मुझे मिले तो मैंने डाक्टर साब से आग रहा किया कि हम मेडिकल निजी मेडिकल कोलेज सेक्टर के अंदर भी कि रिषिर्च इनोवेशन के केंद्र खोलने के आउशकता है हमारा जो नया विध्यारती है मेडिकल का विध्यारती जो नई तकनीकी नई ग्यान नए सोच ने विचार के साथ चल रहा है जिसमें व्यापक बोद्धिख्ष्श्मता है कड़ी मेनज करने की शमता है नए रिसर्च करने की शम्ता है क्यों नहीं हम महात्मागानी मेडिकल यूरिसिटी में भी एक रिसर्च इनोवेशन सेंटर खोलें और डाक्टर साहब ने मेरी महात्मानी और उन्हें का जब बारा तारीक को आप आएंगे तो निजी मेडिकल कोलेज के रूप में एक बायतिन रिसर्च और इनोवेशन सेंटर हम जैपूर में खोलेंगे जहां कैंसर पर रिसर्च होगी लीवर पर रिसर्च होगी अन्य जो आने वाले वेरेंट हैं वेरेंट पर रिसर्च होगी और इन पढ़ने वाले विध्यारतियों को भी शिक्षन प्रसिशन के साथ एक विसर्च इनोवेशन के सेक्टर में काम करने का मोखा मिलेगा मुझे कुशी है कि जिस लक्षों की और डाटर सुन कार चल रहे हैं चाहे रिसर्च हो चाहे इनोवेशन हो चाहे कैंसर का नया होस्पिटिल हो एक हजार बेट के नए विस्तार का भी आजशिलानयास हुआ है आने वाले समय में उत्तर भारत के अंदर निजी शेत्र में सबसे बड़ा मेडिकल कॉलिज उनिएसिटी जेपूर में होगी हम चाहते हैं कि राजस्तान का जेपूर मेडिकल टूरिजम का सबसे बड़ा सेंटर बने जहां सरकारी हो वाँ निजी शेत्र का भी योगदान हो सबकी साहभी बागिदारी सबके सामुइक्ता के साथ हम जेपूर को एक मेडिकल हब बना पाएंगे और मुझे आशा है कि संकल्प को हम सामुइक्ता के साथ पूरा कर पाएंगे यहां पर जो किस्वगन अब निकले हैं कई डाक्टरों ने डीम किये एमसी एज किये सुपर इस्पेस्टी सेवाओं का शिक्षन प्रसिशन कर लिया है जिसकी के अंदर जिंदगी के डि-म एमसी एज करते करते 13-14 साल बुजर जाते हैं जिंदगी के जो अच्छे दिन होते हैं आज मेडिकल कोलेज का नया विध्यारती आता है 18-20 साल यहां से जब निकलेगा तो 32 साल की उमर में निकलेगा यहां से एक कितनी कठिन परिश्चम है कि जीवन के महत्पुन्षन आपने उस मानुवी सेवा के लिए जिसमें आपका लक्ष है कि जो भी अस्वस्त वेक्ति मेरे पास आएगा कि मैं उसको सुस्त करूँगा इस संकल के साथ आप सिक्षन प्रसिशन कर रहे हैं आपके सिक्षन प्रसिशन में कई लोगों का योगदान है आपका माता-पिता का योगदान है शिक्षकों का योगदान है यहाँ पर जो स्टाफ होते हैं चाहे वो छोटा सा स्टाफ उसका य लोगदान है कितने लोगों का कंट्रिपूशन है कि आपके जीवन में कि और उस जीवन के लक्ष को संकल्प को जी से डाक्टर साब ने का कि हमारा लक्ष ते होना चाहिए मां संकल्प ते होना ची कि शिक्षा और ग्यान हमेश्य अदूरा रहता है आपने बारा साल गुजारे जिन्दिकी के और गुजारने विज्ञान और टेक्नोलोजिय गतीशील है जो विराम हो जाता है तो समप्त हो जाता है आपको दुनिया का सर्शेश डोक्टर बनना है मेडिकल साइंस में जितने भी नए इनोवेशन रिसर्च आ रहे हैं वो मुझे करने इस लक्ष के साथ निया से निकल दा है आने वाले समय के अंदर महात्मा गांदी मेडिकल यूरिसिटी के पढ़ने वाले उस विध्यारती का विज्ञान टेक्नोलोजी रिसर्च में पेपर निकले दुनिया पड़े यह हमारा संकल्प होना चीए मानोता की सेवा संस्कार हमारी कारिश संस्कृती में है और यह पुर्णी काम भगवान ने आपको हाथों में दिया इससे बड़ा पुर्णी और मानोता का काम आप नहीं हो सकता और इसलिए आपके जीवन में दिशाते होनी चीए संकल्प ने चीए केवल आप उसकी बीमारी से न जुड़े आपके पास अगर कोई बीमार वेक्ती आते बीमारी तक सिमित न रहे आप मानुए संवेदना के साथ उसके जीवन के साथ जुड़ें जितना बिमारी का इलाज कर रहे हैं उतनी मानुए संवेदना के साथ आपके साथ जीवन से जुड़ेंगे तो उसको जल्दी स्वस्त करेंगे जल्दी सक्वशल करेंगे इसलिए उस एक मरीज ने कहा कि डाक्टर साब का विहार अच्छा था डाक्टर साब प्यार से बोलते हैं अगर हम बीमारी तक सिमित रहे हमारे जीवन में मान विये सवेदना उस वेक्ति के जीवन के साथ जुड़ना क्योंकि डोक्टर के केने बाद हर मरीज और वेक्ति डोक्टर की बाद को मानता है और कोशिश करता है कि जो डोक्टर ने कहा उसकी सलाप चलो इसलिए आपका बहुत बड़ा योगदान उसके जीवन में है और हमें अभी medical science के अंदर और प्रगत्ति करनी है हमारे प्रधान्मंती जी का जो वीजन है जो सोच है कि दुनिया में सबसे अच्छे innovation भारत में हो शोद भारत में हो हर innovation हर research भारत के नोजवानों के साथ हो हम ग्रामिन शित्त के दूर दराज के अंति व्यक्ति के जीवन में सबस्त सिवावों में के महाध्यम से परिवर्तन ला सके कि इसलिए कोवीट के बाद चिकिसा इंफरस्टेचर में विशेश रूप से ध्यान दिया जा रहा है नए मेडिकल को लेज को ले जा रहे हैं एम्स को ले जा रहे हैं रिशर्च की नए संसादन को ले जा रहे हैं इस आजादी की 75 वर्ष की लोगतंत की यात्रा में हमारी चिकिसा व्यस्ता हमारा इनोवेशन रिसर्च की संस्तान बहुत कम थे लेकिन आज समाज की जुरूत है क्योंकि समाज में परिवर्टन शील किसी जवाने में एक विद्य होता था पूरे गाओं को ठीक करता था तब भी सुस्ती लेकिन जिस तरीके से जलवाई वो परिवर्टन हो रहे हैं लोगों के खान पान रहन संद के अंदर भोतिक सुईधाओं का ज़्यादा उप्योग शारारी श्रम कम करना जिसके कारण कई बिमारें के घर बन चुके हैं तो हमें बेतर स्वास्त सिवाओं के और बढ़ना पड़ेगा हमारी गाम इन स्वास्त सिवा भी बेतर हो इसलिए आदे वाले समय के अंदर डिजिटल के इस यूग में तक्निकी के यूग के अंदर हम दूर दराज के गाउं में बेट कर भी अपने डिजिटल तंत से टेली मिडिन से सिवा से उसको बेतर कर सकते हैं कि मुझे आज एक डॉक्टर में जब मैक्स होस्पिटल में गया तो मेरे बहुत पुराने मिनने वाले डॉक्टर साथ तो डॉक्टर साब मुझसे बात कर रहे थे लेकिन वो टेली मेडिशन से देश बर्के सभी लोगों को सला दे रहे थे दो दिन पहले जितने भी मरीश थे देश बर्के उन बरीजों ने अपनी डिजिटल जो भी उन्हों इन्वेस्टिकेशन था वो बेजा उसके बाद डॉक्टरों को सलाक दे रहे थे तो यूग परिवर्तन के और बढ़ रहा है यूग परिवर्तन में जहां पर आर्टिप्रिशल इंट्लिजेंसी का यूग है जहां डिजिटल का यूग है उस युग के साथ साथ हमें भारत की संसकती संसकारों के अंदर सविदना और मानविय सेवा के साथ हमारे जुणने के संकल को नी छोड़ना चाहिए और इसलिए मुझे आशा है कि आप आज जब निकलेंगे इस लक्ष के साथ निकलेंगे सेवा मेरा धर्म है मानोता की सेवा करना जिसा पुन्य काम मुझे भगवान ने दिया है मैं सब को स्वस्त रख सकूँ सब स्वस्त रहे मैं दूर दराज के अंतिमशित के लोगों से भी मेरा संपर्क रहे जाने अंग्याने कहीं बीमारी का पता नहों तो उसको ठीक से मारदशन करना उससे जुड़ना और सब को सुस्त रखना और एक दिन ये संकल्ब हमारा पुरा हुआ आप जैसे नोजवानों के कारण और भारत दुनिया के अंदर आज भी मेडिकल साइंस के रूप में भी मेडिकल चकिसा के रूप में भी सबसे बैतर विशेशनी इलाज सस्ता इलाज सुलब इलाज बैतर चकिसा भारत किये मैं दुनिया के कई देशों में जाता हूं दुनिया के अंदर जितने भी विक्सिताश्ट हैं उस विक्सिताश्ट के- अंद्र अगर 22 कोई Drbs वह को कि दोक्टर होगा अंडरी संस्कति संस्कार में मानवे classified है कि हम इस पेशे को मानुष सेवा के पेशा मान कर इस उपादी को प्राप्त करकर यहां से निकले और सभी को स्वस्त रखने के संकल्ब के साथ यह निकले मैं आप सबको शुकामना देता हूं बधाय देता हूं विशेश रूप से डॉक्टर सौनकार डॉक्टर विकास संकार जी को सादुआत बधाय देता हूं जो अपने जो सोचा था जो संकल्ब लिया था उसको आगे की और बढ़ रहे हैं लेकिन हमारे सपने बहुत बढ़े है इन सपनों को पुरा करने के लिए में और धड़ इच्चा शक्ति से और संकल्ब के साथ बढ़ना है लिए महात्मांगानी मेडिकल युनिशिटी देश नहीं विश्षक की सबहते ही पेक्रें मेडिकल युनिशिटी बेना यहां हमारा लक्स होना चीए और इस सपनों को प् शुब कामना बहुत बहुत बथाई